नमस्ते दोस्तों क्या आपका बजट है पच्चीस हजार और आप धून रहे है कोई साभी एक बेस्ट स्मार्टफोन तो मैंने आपके लिए स्लेक्ट किया है टॉप फाइव बेस्ट स्मार्टफोन अंडर 25,000 नमबर 5, OPPO F23 5G बात करें इस फोन की डिस्प्ले की तो इसमें आपको 6.72 इंच का फुल एच्डी प्लस IPS LCD का डिस्प्ले और 120 हर्ट्स रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा और बात करें इस फोन की प्रोसेसर की तो इसमें आपको Qualcomm Snapdragon 695 5G का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा जिससे आप तगड़ी गेमिंग का मज़ा ले सकते है और ये फोन 8GB RAM आप्शन के साथ आता है और इसमें आपको Android 13 का स्पोर्ट देखने को मिल जाएगा और बात करें इसकी कैमरा की तो इसमें आपको ट्रीपल कैमरा का सेटप देखने को मिल जाएगा जिसमें आ आपको 5000 mAh की बैटरी और 60W का फास्ट चाजिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है और बात करें इस फोन की प्राइसिंग की दो इसका 8GB RAM और 256GB ROM वाला वेरियंट आपको 23,900 निनामबे में मिल जाएगा नमबर 4, Samsung Galaxy M53 5G बात करें इस फोन की डिस्पले की तो इसमें आपको 6.7 इंच का Full HD Plus Super AMOLED डिस्पले और 120Hz रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा और बात करें इस फोन की प्रोसेसर की तो इसमें आपको Mediated Dimensity 900 का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा जिससे आप गेमिंग का मज़ा ले सकते है और ये फोन 6GB और 8GB RAM option के साथ आता है और बात करें इसकी कैमरा की तो इसमें आपको Quad कैमरा का सेट अप देखने को मिल जाएगा जिसमें आपको 108MP Primary Camera Plus 8MP Ultra Wide Plus 2MP Depth Camera Plus 2MP Micro Camera देखने को मिल जाएगा और साथ ही इस फोन में आपको Selfie के लिए 32MP का Front Camera देखने को मिल जाएगा जिससे आप अच्छी खासी पीचर क्लिक कर सकते हैं और बात करें इस फोन की बैटरी की तो इसमें आपको 5000mAh की बैटरी और 25W का Fast Charging का सपोर्ट देखने को मिलता है और बात करें इस फोन की प्राइसिंग की दो इसका 6GB RAM और 128GB ROM वाला आपको 24,900 निनामवे में मिल जाएगा नंबर 3 Redmi Note 12 Pro 5G बात करें इस फोन की डिस्प्ले की तो इसमें आपको 6.67 इंच का Full HD Plus Emoled डिस्प्ले और 120Hz refresh rate देखने को मिल जाएगा और बात करें इस फोन की प्रोसेसर की तो इसमें आपको Mediatic Dimensity 1080 का प्रोसेसर देखने को मिल जिसमें आपको 50 Megapixel Primary Camera Plus 8 Megapixel Ultra Wide Camera Plus 2 Megapixel Micro Camera देखने को मिल जाएगा और साथ ही इस फोन में आपको सेलफी के लिए 16 Megapixel का Front Camera देखने को मिल जाएगा जिससे आप अच्छी खासी पीचर क्लिक कर सकते हैं और बात करें इस फोन की बैटरी की तो इसमें आपको 5000 mAh की बैटरी औ और 60W का Fast Charging का Support देखने को मिलता है और बात करें इस फोन की Pricing की दो इसका 1GB RAM और 128GB ROM वाला Variant आपको 24,900 निनामबे में मिल जाएगा बात करें इस फोन की डिस्प्ले की तो इसमें आपको 6.62 इंच का Full HD Plus Emoled डिस्प्ले और 120Hz refresh rate देखने को मिल जाएगा और बात करें इस फोन की प्रोसेसर की तो इसमें आपको Qualcomm Snapdragon 875G का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा जिससे आप अगड़ी गेमिंग का मजा ले सकते ह और ये फोन 8GB और 12GB RAM option के साथ आता है और बात करें इसकी camera की तो इसमें आपको triple camera का setup देखने को मिल जाएगा जिसमें आपको 64MP primary camera plus 8MP ultra wide camera plus 2MP micro camera देखने को मिल जाएगा और साथ ही इस फोन में आपको selfie के लिए 16MP का front camera देखने को मिल जाएगा जिससे आप अच्छी खासी feature क्लिक कर सकते हैं और बात करें इस फोन की battery की तो इसमें आपको 4700 mAh की battery और 80 watt का fast charging का support देखने को मिलता है और बात करें इस फोन की pricing की दो इसका 8GB RAM और 128GB ROM वाला variant आपको 24,900 निनामबे में मिल जाएगा No.1 Realme 11 Pro 5G बात करें इस फोन की display की तो इसमें आपको 6.7 inch का full HD plus emoled display और 120Hz refresh rate देखने को मिल जाएगा और बात करें इस फोन की processor की तो इसमें आपको Mediatek Dimensity 7050 का processor देखने को मिल जाएगा जिससे आप तगली gaming का मज़ा ले सकते है और ये phone 8GB और 12GB RAM option के साथ आता है और बात करें इसकी camera की तो इसमें आपको dual camera का setup देखने को मिल जाएगा जिसमें आपको 100 megapixel primary camera plus 2 megapixel depth camera देखने को मिल जाएगा और साथ ही इस phone में आपको selfie के लिए 16 megapixel का front camera देखने को मिल जाएगा जिससे आप अच्छी खासी feature click कर सकते हैं और बात करें इस phone की battery की तो इसमें आपक आपको 24,900 निनामबे में मिल जाएगा